Hello friends, welcome to Investographer. मेरा नाम है अंकित। शुरू करते हैं आज की वीडियो। volatility. अब volatility काफी ज्यादा हो चुकी है मार्केट में, जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं, और जो एक वन डायरेक्शन मूव चल रहा था मार्केट में इतने टाइम से, वो अब हमें थोड़ा सा स्लो होता हुआ दिख रहा है। तो अब कई लोग इसमें काफी परेशान हो चुके हैं volatility को देख के, क्योंकि हो क्या रहा है ना इस टाइम पे मार्केट में कि मार्केट रैली देती है तो काफी बड़ी रैली दे देती है, फिर एक डाउन मूव देती है, काफी बड़ा डाउन मूव देती है, फिर अगर वापस रैली आती है तो एक अच्छी खासी सडन बड़े बड़े मूव के साथ रैली आती है और फिर सडन बड़े बड़े मूव के साथ डाउनफॉल आता है। तो लोगों के साथ इस टाइम क्या हो रहा है ना कि वो बड़ा अप मूव देख के वो बड़ा अप मूव देख के वो लॉन्ग पोजीशंस बना लेते हैं, वो बाय कर लेते हैं स्टॉक्स। और फिर होता क्या है, जब वो बाय करते हैं, यहाँ पे उन्होंने बड़ी बड़ी रैली देखी और फिर उन्होंने यहाँ पे बाय किया, यहाँ जैसे ही उन्होंने बाय किया तो मार्केट नीचे आ गया। जैसे ही उन लोगों को लगा कि अब मार्केट लगता है Crash होने वाला है या बड़ा करेक्शन देने वाला है, वो यहाँ पे सेल करके जाते हैं और जैसे ही वो सेल करते हैं फिर मार्केट एक अच्छा मूव देता है, फिर उनको फोमो आने लगता है, फिर वो यहाँ पे बाय करने की कोशिश करते हैं और जैसे ही फिर वो इधर बाय करते हैं फिर एक मार्केट बड़ा डाउन मूव देता है और ये साइकिल रिपीट होती जा रही है। तो इससे अब क्या हो रहा है ना कि काफी लोग काफी परेशान हो चुके हैं और रेंज बाउंड जो VOLATILE MARKET हो चुका है इससे लोग परेशान हो चुके हैं, उनको समझ नहीं आ रहा करना क्या है। तो बेसिकली इसके अंदर क्या है ना, सबसे पहली बात तो है कि आप छो-, अ, एक दिन दो दिन के मूव से है ना पैनिक ना करें। सबसे पहले तो अगर आप पैनिक करेंगे एक एक दिन के मूव से तो फिर आप इस मार्केट को बिल्कुल भी प्ले नहीं कर पाएंगे। अगर एक दिन के अच्छे बड़े मूव से आप बाइंग करना स्टार्ट कर दें, एक दिन के अच्छ-, बड़े डाउन मूव से आप सेल करना स्टार्ट कर दें, तो आप फिर बिल्कुल भी इस मार्केट को प्ले नहीं कर पाएंगे। ये मार्केट आपको, आपको दोनों तरफ से काटता जाएगा। अब अगर हम एक nifty को देख लें, nifty में तो जिस तरह हमें क्लियर हो चुका है कि एक रेंज बाउंड एक्टिविटी चल रही है nifty के अंदर, जिसमें वो बड़े-बड़े मूव के साथ नीचे जाता है, सपोर्ट लेके बड़े-बड़े मूव के साथ ऊपर आता है, फिर बड़े मूव के साथ नीचे जाता है, फिर ऊपर आता है और फिर नीचे आता है। तो nifty तो फिलहाल रेंज बाउंड एक्शन दिखा रहा है और जिस तरह से अभी देख के लग रहा है, यही लग रहा है कि लगता है कि ये महीना, एटलीस्ट ये महीना तो रेंज बाउंड ही रहेगा और काफी VOLATILE तरीके से रेंज बाउंड रहेगा। बड़े-बड़े डाउन मूव देगा जिसमें सब लोग शॉर्ट हो जाएंगे, बियरिश हो जाएंगे सब लोग, और फिर जैसे ही लोग बियरिश पोजीशंस बनाना स्टार्ट करेंगे वैसे ही वो बड़ा एक अप मूव दे देगा, फिर लोग वापस बुलिश हो जाएंगे और जैसे ही लोग बुलिश होके बड़ी पोजीशन लेना स्टार्ट करेंगे फिर एक बियरिश मूव दे देगा। तो एक बार हम nifty के या इंडियन मार्केट के विक्स को भी एक बार हम देख लेते हैं कि उसमें क्या चल रहा है। तो इंडिया विक्स की तरफ अगर हम ध्यान से देखें तो इंडिया विक्स में हमें क्या देखने को मिल रहा है ना, अगर हम इसको डेली पे देखें और इसका एक बड़ा मूव देखें तो इंडिया विक्स में क्या हुआ था ना, मार्च के फरवरी मार्च का जो फॉल हुआ था पिछले साल, उस टाइम तो काफी बड़ा इसने एक मूव दिया था। उसके बाद अगर आप देखें तो ये जुलाई के बाद से कंसोलिडेशन में चला गया था इस वाले जोन के अंदर, ये पूरा जोन। और अगर आप देखें रिसेंटली रिसेंटली अगर आप इसका मूव देखें विक्स का, तो इसने क्या किया है ना, अब इसने एक काफी बड़ा एक ब्रेकआउट दिया था इधर, जो कि आप देखें तो एक ही दिन में ये तेईस परसेंट के अराउंड ऊपर गया था, जो कि एक काफी बड़ा फॉल आया था उस दिन। और उसके बाद आप देखिए वापस इसने अपना ब्रेकआउट को रिट्रेस करके वापस अभी एक बड़ा मूव दे रहा है। तो विक्स में जो हमको देखने को अब मिल रहा है ना कि विक्स जो पहले एक विक्स जो एक पहले हम देख रहे थे कंसोलिडेशन जोन के अंदर जा चुका था, वो अब एक वो वापस विक्स एक्टिव हो चुका है, बड़े बड़े मूव देना स्टार्ट कर रहा है विक्स। तो इसके अंदर क्या होगा ना कि अब मार्केट बड़े बड़े मूव देगा, मार्केट ऊपर जाएगा तो एकदम से ऊपर जाएगा। किसी दिन आप देखो nifty 300 पॉइंट ऊपर है, 400 पॉइंट अप है, और मार्केट नीचे आएगा तो आप देखोगे अरे 400 पॉइंट से मार्केट गिर गया, 300 पॉइंट से मार्केट गिर गया। तो ऐसे में क्या होगा ना कि ऐसे में मार्केट सबसे ज्यादा रिटेलर्स को काटने की कोशिश करेगा, क्योंकि जो बड़े लोग होंगे, जो बिग प्लेयर्स होते हैं, वो पहले ही सेफ होते हैं क्योंकि ऑलरेडी वो हेज्ड पोजीशंस लेते हैं। दूसरी बात, दे नो द मार्केट, तो वो वॉलेट मार्केट की volatility पे पैनिक नहीं करते हैं बिल्कुल भी। और जो रिटेलर्स होते हैं वो छोटी छोटी volatility पे पैनिक करते हैं। तो इसके अंदर जो सबसे पहला मेरा सजेशन रहेगा वो तो यही रहेगा, सबसे पहला सजेशन कि जो इन्वेस्टर्स हैं, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं, वो बिल्कुल भी टेंशन ना लें इस छोटी छोटी volatility से। अगर आप 10 साल, 20 साल, 30 साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अगले 10 दिन में, 20 दिन में या एक साल में क्या होता है उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए बिल्कुल भी। तो अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तब तो आप बिल्कुल भी स्ट्रेस ना लें। उल्टा मैं तो कहूँगा कि आप फायदा उठाएं इस volatility का। आप जो स्टॉक्स आपको पसंद है लॉन्ग टर्म के लिए उनको ट्रैक करते रहें, उनमें मौका ढूंढें, अच्छी, अच्छे प्राइसेस पे अगर अच्छे लेवल्स पे वो आपको मिलते हैं तो आप उनको ऐड करने के लिए देखें। आप बिल्कुल भी अपने स्टॉक्स को निकालने की कोशिश ना करें इस चीज़ के अंदर, क्योंकि फिर आप बाद में रिग्रेट होगा जब मार्केट स्टेबल हो जाएगा और फिर ऊपर जाना स्टार्ट करेगा तब आपको रिग्रेट होगा। तो इन्वेस्टर्स के लिए तो यही सजेशन रहेगा कि आप मार्केट को ट्रैक करते रहें, अपने स्टॉक्स को ट्रैक करते रहें। मार्केट की volatility में अगर वो आपको अच्छे लेवल पे मिलते हैं सडनली किसी दिन, तो आप उनको धीरे धीरे ऐड कर सकते हैं। और ऐड करने के लिए भी मैं यही कहूँगा कि अगर आप इन्वेस्टर हैं और आप स्टॉक को ऐड करना चाहते हैं तो कभी भी इन्वेस्टमेंट को एक, एक दिन या एक ट्रांजेक्शन के अंदर पूरा का पूरा इन्वेस्ट ना करें। आप उसको स्टैगर्ड वे में बाय करें। जैसे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं मारुति का। मारुति को हम लोग काफी टाइम से ट्रैक कर रहे थे। अगर आप देखें तो वैसे थोड़ा मैंने इसमें चार्ट में ज्यादा कचरा कर रखा है तो आपको इतना क्लियर नहीं दिखेगा, बट माफी चाहूंगा। तो अगर हम इसको ध्यान से देखें मारुति को, तो मारुति में क्या आपको ये क्लियर एक ब्रेकआउट दिख रहा है? ये जब इसने एक ब्रेकआउट दिया था इतना बड़ा, वो ब्रेकआउट हमसे मिस हो गया था। वो ब्रेकआउट पर्सनली मेरे से मिस हो गया था, जबकि मैं इसको मारुति को यहाँ पे बाय करना चाहता था, बट मैं एक दिन लेट हो गया था और ये मूव दे चुका था ऑलरेडी। तो क्या अगर मैं इधर पैनिक करता, इधर पैनिक करता, फोमो के अंदर आ जाता कि यार मारुति मेरे हाथ से निकल गया, जिस भी रेट पे मिल रहा है बाय कर लो जल्दी से जल्दी, तब मेरे को बहुत नुकसान हो जाता, क्योंकि मारुति ने वापस अपने को उससे भी नीचे के लेवल दिखाए। तो इस टाइम पे मैंने सोचा मारुति को जाने दो। मारुति गया, फिर बजट के दिन आए, बजट के बाद भी मारुति ने काफी अच्छी रैली दिखाई थी।
फिर उसके बाद जब इधर मारुति ने एक डबल टॉप बना के गिरना स्टार्ट किया था, मारुति वापस मेरी रेडार के अंदर आ गया। मैंने मारुति को ट्रैक करना स्टार्ट कर दिया कि अब अगर इसमें मेरे को अच्छी पोजीशन मिलेगी तो मैं एंटर करना स्टार्ट करूंगा। फिर अगर आप देखें तो मारुति ने एक अच्छा सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनाया था, जिसमें भी क्लियर साइन था कि वो ब्रेकडाउन देगा वो सिमेट्रिकल ट्रायंगल, क्योंकि मारुति में हमें दिख रहा था एक काफी बड़ा डबल टॉप था, काफी बड़ी बड़ी कैंडल्स के साथ मारुति गिरा था। सॉरी यार, मैं कचरा कुछ ज्यादा ही कर देता हूँ, एक बार मैं इसको थोड़ा क्लियर कर देता हूँ। तो मारुति जैसे हमें दिख रहा था कि काफी बड़ी बड़ी कैंडल्स के साथ गिर रहा था, तो इससे एक क्लियर, इससे एक क्लियर साइन हमें मिल चुका था कि मारुति में जब भी अब सिमेट्रिकल ट्रायंगल जो बन रहा है उसमें ज्यादा चांसेस ब्रेकडाउन होने के ही हैं। तो यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे भी हम अगर देखें बड़ी बड़ी कैंडल्स विदाउट, uh, बिग विक्स, कोई भी बड़ी विक नहीं है किसी भी कैंडल में, तो बिना विक्स के कैंडल बना के मारुति ने गिरना स्टार्ट किया था। यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बनी जिससे हमें एक अब साइन मिल गया कि मारुति रिवर्सल देना स्टार्ट कर सकता है। ये एक इन्वर्टेड हैमर बना जिसमें एक हमें काफी बड़ा साइन मिला कि अब बाइंग आ चुकी है इसमें। इन्वर्टेड हैमर वैसे कई लोग पूछते हैं कि इन्वर्टेड हैमर क्या होता है, तो इन्वर्टेड हैमर कुछ भी नहीं होता है। इन्वर्टेड हैमर सिर्फ हमें इतना सा साइन देता है कि share ने काफी, share के अंदर काफी बायर थे, तभी वो इतना ऊपर तक उसको लेके गए और फिर उनको वापस दबाया गया। बट इससे एक क्लियर साइन मिल जाता है कि श-, अ, जो भी स्टॉक है उसके अंदर बायर्स एक्टिव हो रहे हैं वापस। तो इससे हमें एक काफी क्लियर साइन मिल गया और अगले दिन हमें जब इसका कंफर्मेशन मिल गया ग्रीन कैंडल के साथ, गैप अप के साथ, तो हमने इसको एंटर कर लिया मारुति को। तो यही चीज होती है कि आप बिल्कुल भी फोमो में ना आए। जब अगर कोई स्टॉक आपसे, आपके खरीदने से पहले ही भाग जाए, ज्यादा भागने लगे, तो आप फोमो में ना आए। अगर मिस भी हो जाता, अगर मिस हो जाता कोई टेंशन नहीं है, हम दूसरा कोई स्टॉक पकड़ लेते हैं। तो मिस होता है होने दिया, अपॉर्चुनिटीज मिस होने के लिए से ना डरें आप बिल्कुल भी, नहीं तो आप ऐसे लेवल्स पे, ऐसे लेवल्स पे ट्रैप हो जाएंगे उस स्टॉक के अंदर और फिर बाद में आपके टाइम वैल्यू और आपको रिग्रेट होगा। तो वही मैं कहूँगा, volatility का फायदा उठाएं। अगर आपके पास कोई, अ, स्टॉक है जिसको आप ट्रैक कर रहे हैं, जिसको आप बाय करना चाहते थे हमेशा से, पर वो आपके, अ, लेवल से काफी ऊपर निकल चुका था, तो ऐसे volatility में वो आपको फिर से आपके लेवल्स पे मिल सकता है। तो आप, मेरा वही रहेगा इन्वेस्टर्स से रिक्वेस्ट कि आप अपने स्टॉक्स के ऊपर फोकस करें और उनको अच्छे लेवल पे उठाने की कोशिश करें। अब हम देख लेते हैं कुछ लोग जो fno के अंदर ट्रेड करते हैं। वैसे fno को हम अपने चैनल पे प्रमोट नहीं करते और हम यही कहेंगे कि अगर आपको fno के अंदर एक्सपीरियंस नहीं है तो आप बिल्कुल भी fno के अंदर ना घुसें, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है और खास करके ऐसे VOLATILE MARKET में बड़े-बड़े लॉस हो सकते हैं। बट जो लोग fno करते हैं उनके लिए मेरा यही सजेशन है कि अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हैं तो बिल्कुल भी नेकेड पोजीशंस ना लेके जाएं ऑप्शंस के अंदर, क्योंकि अगर आप ऑप्शंस के अंदर नेकेड पोजीशन लेके जाएंगे और अगले दिन मार्केट बहुत ज़्यादा VOLATILE हुआ और आपके अगेंस्ट गया तो फिर वो लॉस कवर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और ब्रोकर आपके, और अगर आपको मार्जिन कॉल आ जाता है तो फिर आपके साथ बहुत दिक्कत हो जाएगी अगर आपके पास कैश की कमी है।
और कैश की कमी से याद आया, आप कभी भी कैश ना होने की वजह से आप कभी भी अपने लॉन्ग टर्म के स्टॉक्स को प्लेज ना करें अपनी ट्रेडिंग के लिए, ना ही आप अपने ब्रोकर से मार्जिन मार्जिन या फिर लेवरेज उठाएं, क्योंकि अगर आप मार्जिन और लेवरेज उठाते हैं ऐसे VOLATILE MARKET में और अगर ट्रेड आपके अगेंस्ट जाता है तो फिर आपको बहुत दिक्कत हो सकती है, आपको अपने लॉन्ग टर्म स्टॉक्स बेचने पड़ सकते हैं अगर आपने वो प्लेज कर रखे हैं। और अगर आपने प्लेज कर रखे हैं तब तो वो ब्रोकर ही आपके लॉन्ग टर्म शेयर्स बेच देगा, तो आपको दोनों साइड से लॉस होगा, आपके ट्रेड में भी लॉस होगा, प्लस आपके लॉन्ग टर्म के जो स्टॉक्स हैं वो भी लोअर लेवल्स पे बिक जाएंगे लॉस के अंदर। तो बिल्कुल भी आप प्लेजिंग के अंदर ना जाएं ऐसे VOLATILE MARKET के अंदर। अगर आगे हम देखें तो मैं यही कहूंगा कि जिस तरह से nifty हमें इस टाइम पे चार्ट दिखा रहा है, मैं यही कहूंगा आपको कि आप अपनी पोजीशंस थोड़ी लाइट रखें, आप उतना ही ट्रेड लें जितना आपके पास कैश है। मैं तो इनफैक्ट कहूंगा कि आप अपने कैश से भी कम ट्रेड लें, आप अपने पोजीशंस को छोटा रखें, अपने रिस्क को मैनेज करके रखें। और इसी रिस्क मैनेजमेंट से एक बहुत बड़ा पॉइंट मेरे को याद आता है। अगर हम देखें इस टाइम पे तो काफ़ी सारे हमें यूट्यूब चैनल्स पे देख लें या फिर कहीं पे भी ग्रुप्स में देख लें, तो हमें कई लोग, कई बहुत लोग ऐसे बोलते हुए मिलेंगे आपको इस टाइम पे, जो बोलेंगे कि यार तुम्हें ट्रेड लेना है तो क्या दिक्कत है, तुम ट्रेड ले लो, तुम्हारा यहाँ पे स्टॉप लॉस है, तुम यहाँ पे निकल जाना, तुम्हारा, तुम अगर यहाँ पे एंटर करते हो, यहाँ पे तुम्हारा स्टॉप लॉस है तो मैक्सिमम तुम्हारा दस रुपये का लॉस है, तुम्हें क्या टेंशन है, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है मार्केट किधर जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हारा दस रुपये का स्टॉप लॉस है। बट मैं उन लोगों को यही कहना चाहूँगा कि पहली बात तो क्या आप लोग खुद एग्जिट करते हो स्टॉप लॉस आने पे? नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? उसका रीज़न यह है कि जब मार्केट एक, अगर nifty की आज ये कैंडल बनी थी और अगले दिन nifty ने इतना बड़ा डाउन मूव दे दिया, तो जो आपका ये वाला स्टॉक है वो यहाँ सपोर्ट नहीं लेगा, ये छोटे से सपोर्ट के लिए वो नहीं जाएगा, वो सीधा यहाँ पे जाके सपोर्ट लेगा। और ऐसी बात नहीं है, मैं खुद कहूंगा कि आपको एग्जिट नहीं करना चाहिए स्टॉक के अंदर, क्योंकि अगर nifty VOLATILE है, nifty VOLATILE है तो ऑब्वियसली आपको अपना मार्जिन बढ़ाना पड़ेगा, आपको अपना रिस्क थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा और आपको नीचे वाले सपोर्ट का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि वहां से वो रिवर्सल देगा। और होगा क्या, जब आप यहाँ पे स्टॉप लॉस अपना रखोगे और मान लो स्टॉक ओपन ही यहाँ पे कहीं पे होता है और आप यहाँ पे अगर एग्जिट कर जाते हो, यहाँ पे अगर आप एग्जिट कर जाते हो और फिर वो रिवर्स देके यहाँ से चला जाता है, तो फिर आपको काफी दिक्कत हो सकती है ऐसे टाइम पे। तो इसीलिए VOLATILE MARKET में मैं कहूंगा कि अगर आपने स्टॉप लॉस रखा है तो अच्छी बात है। पहली बात तो स्टॉप लॉस को कभी भी ऑटोमेटिक ना रखें, क्योंकि अचानक से मार्केट VOLATILE हुआ, एक छोटी सी कैंडल, एक कैंडल है, उसकी एक विक यहाँ तक जाएगी, आपका स्टॉप लॉस काट के वापस ऊपर चला जाएगा स्टॉक। तो बिल्कुल भी आप ऑटोमेटिक स्टॉप लॉस बिल्कुल भी ना रखें। प्लस स्टॉप लॉस आप एक कोई एक लाइन को स्टॉप लॉस ना रखें। अगर आप स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं, आप एक रीजन को अपना स्टॉप लॉस बना के रखें कि यार इस रीजन के अंदर वो सपोर्ट लेता हुआ दिखता है मेरे को, हो सकता है इस रीजन से भी थोड़ा नीचे से सपोर्ट ले ले, पर आपको ये ध्यान रखना है कि अगर उस रीजन के अंदर वो आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखता है, अगर आपको दिखता है कि उसके अंदर बायर्स एक्टिव हैं, तो आप उसको होल्ड कर पाए। और ये कब हो पाएगा, ये कब हो पाएगा कि आप इस स्टॉप लॉस पे एग्जिट ना मारें और इस स्टॉप लॉस तक वेट कर पाए? वो तब हो पाएगा जब आपने हज़ार क्वांटिटी लेने की बजाय 200 क्वांटिटी ली होगी, क्योंकि आपको पता है उस 200 क्वांटिटी के अंदर आप उतने टाइम तक वेट कर सकते हैं और अगर उस टाइम तक भी स्टॉक सपोर्ट नहीं लेता है तो आप यहाँ पे एग्जिट करेंगे भी तो आपको इतना बड़ा लॉस नहीं होगा कि आप रिकवर ना कर पाए। इसलिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कि आप क्वांटिटी अपनी कम रखें ऐसे VOLATILE मार्केट्स में, क्योंकि अगर आप क्वांटिटी कम रखेंगे VOLATILE मार्केट्स में तो आप volatility को हैंडल कर पाएंगे और पैनिक नहीं करेंगे। और ऐसे में यही सबसे ज़रूरी हो जाता है कि आप पैनिक ना करें। तो इसलिए मैं कहूँगा आप अपनी पोजीशंस को छोटा रखें, मार्जिन बिल्कुल ना लें, कैश जितना है उससे भी कम पोजीशंस लें, उल्टा कैश को भी आप अपना free रखें ताकि अच्छे अपॉर्चुनिटीज पे आपके पास कैश हो ऐड करने के लिए। तो ये हो गया अपना। अब इसके अंदर मैं इसकी समरी बता दूं तो यही है कि बिल्कुल भी मार्जिन ना लें, लेवरेज पे काम ना करें, कोई भी प्लेजिंग ना करें, fno के अंदर जितना हो सकता है अवॉइड करें, और अगर आप लेते भी हैं तो हेज्ड पोजीशंस लें, छोटी पोजीशंस लें, ज़्यादा लॉट्स ना लें। अगर आप नॉर्मली चार से पाँच लॉट में ट्रेड करते हैं तो इस टाइम एक या दो लॉट, दो लॉट से ज़्यादा में ट्रेड ना करें, तो वो काफ़ी आपके लिए ज़रूरी हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात है, इसका हम एक एग्जांपल ले लेते हैं जो हमारे काफ़ी सारे Discord पे हमारे मेंबर्स का हमें डाउट आ रहा था इस स्टॉक को लेकर के। ये उन्होंने क्यों खरीदा था वो तो मैं भी नहीं बता पाऊंगा, जिसने भी खरीदा ये, जिस भी हमारे मेंबर्स ने खरीदा ये स्टॉक, वो क्यों खरीदा वो मैं नहीं बता पाऊंगा, बट इसको एक हम एक एग्जांपल लेके हम समझने की कोशिश करते हैं। अगर इसको एक हम एग्जांपल लेके समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे स्टॉप लॉस काफ़ी ज़रूरी था। स्टॉप लॉस यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी था क्योंकि मार्केट VOLATILE है, आप मार्केट के भरोसे नहीं रह सकते कि मार्केट आपको रिकवर करके देगा या नहीं देगा, कोई भरोसा नहीं है। बड़े-बड़े प्लेयर्स एक्टिव होते हैं स्टॉक्स के अंदर कभी-कभी, और वो जब सेल करना स्टार्ट करेंगे तो वो मार्केट का डायरेक्शन भी नहीं देखता स्टॉक। तो यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस था 263, 265 का, यहाँ पे अगर जिस बंदे ने एग्जिट किया होता तो वो तो सेफ था। और जिसने सबसे ज्यादा लॉस किसको हुआ होगा, सबसे ज्यादा लॉस किसको हुआ होगा, सबसे ज्यादा लॉस उसको हुआ होगा जिसने या तो स्टॉप लॉस की रिस्पेक्ट नहीं करी, या फिर उसको लॉस हुआ होगा सबसे ज्यादा जिसने की बड़ी पोजीशन लेके यहाँ तक वेट किया, और यहाँ तक वेट करके जब उसने देखा इतनी बड़ी वॉल्यूम के अंदर सेलिंग आ रही है तो एग्जिट तो उसको करना पड़ा। कोई भी बंदे को एग्जिट करना पड़ता है यहाँ पे। हालांकि अगर हम देखें तो इसने काफी बड़ी विक बनाई थी जिससे कि दिख रहा था कि नीचे से बायर्स इसको उठा के लाए हैं, और एक अच्छा मेजर सपोर्ट जोन था। और अगर आप यहाँ पे बाय करके बैठे हैं और आप यहाँ तक अगर वेट कर सकते हैं तो यहाँ पे भी सेल करने का मतलब नहीं था कि एक मेजर सपोर्ट जोन था, यहाँ अगर इसको तोड़ता तो आप सेल कर सकते थे। बट हो क्या जाता है ना कि हम लोग, अगर हमारी कैपेसिटी होती है 500 स्टॉक खरीदने की, तो हम एक्साइटमेंट में टारगेट देख के कि अरे तीन सौ रुपये का है, डबल होने वाला ये स्टॉक, जल्दी से जल्दी खरीदो, पैसे बनाने हैं। तो 500 क्वांटिटी की अगर हमारी कैपेसिटी होती है रिस्क के हिसाब से, तो हम पहले ही हज़ार लेके बैठ जाते हैं। तो अगर इस स्टॉप लॉस के हिसाब से हमें 500 लेनी चाहिए थी, तब हम ऑलरेडी हज़ार लेके बैठे थे, तो हमें यहाँ पे इतना बड़ा लॉस हो रहा था इस पोजीशन पे कि हम काट ही नहीं पाए उस पोजीशन को। हम वेट करते रहे कि काश ये ऊपर चला जाए तो मैं भले ही मेरे को मेरी कॉस्ट भी मिल जाए तो भी मैं काट दूंगा, तो काट ही नहीं पाए वो बंदा। और वो बंदा जब काट नहीं पाया तो ये स्टॉक तो लगातार नीचे गिरता रहा। एक बार नीचे मिनट में अपनी ड्राइंग्स क्लियर कर देता हूँ, काफी कचरा हो चुका है। जिस बंदे ने यहाँ पे खरीदा था उसका जब स्टॉप लॉस हिट हुआ, यहाँ पे स्टॉप लॉस के नीचे गया और यहाँ पे भी उसको मौका मिला, बट अब उसको क्या होता है, अब उसको आ जाता है ऑप्टिमिज्म बायस, क्योंकि उसने ये स्टॉक खरीदा है, अब उसने खरीदा है तो ऊपर जाना चाहिए ये स्टॉक, और वैसे भी वो देख रहा है मार्केट में, तो मार्केट में सबकी बुरी आदत लग चुकी है कि कोई भी स्टॉक खरीद लो ऊपर ही चला जाता है थोड़े दिन में। तो उसको लगा कि अरे हाँ कुछ नहीं, छोटा सा नीचे आया था, वापस ऊपर चला जाएगा। बट अगर वही वो विक देखता, इतनी बड़ी बड़ी विक बन रही थी जो कि काफी बड़ी बड़ी क्वांटिटी में सेलिंग आ रही थी, अगर आप इसके अंदर इंट्राडे में देखते हैं तो उसको यहाँ पे एग्जिट कर जाना चाहिए था। बट प्रॉब्लम वही थी, हजार स्टॉक लेके बैठा था ऑलरेडी, वो अपनी पोजीशन, अपनी मतलब कैपेसिटी से ज्यादा की पोजीशन लेके बैठा था, तो इतना बड़ा लॉस वो झेल नहीं पा रहा था। और अब वो नहीं झेल पा रहा था, फिर उसने देखा बड़ा बड़ा ब्रेकडाउन होने लगा और यहाँ पे आके, यहाँ पे आके वो बंदा थक गया। यहाँ पे आके उसकी पेशेंस खत्म हो गई। जो भी वो अपने आप को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बोल रहा था वो बंदा कि मैं यार पांच साल के लिए स्टॉक ले रहा हूँ, दस साल के लिए स्टॉक ले रहा हूँ, यहाँ पे आके उसकी कैपेसिटी खत्म हो गई। अब वो नहीं झेल पा रहा था लॉस, तो उसने यहाँ पे आके उसको एग्जिट करना पड़ा उस बंदे को। तो इसीलिए जरूरी हो जाता है कि आप अपना रिस्क मैनेज रखें। अगर आपका ट्रेड आपके से उल्टा जाता है तो आप अपनी ईगो पे ना लें, आप उसको अपनी हार माने और अपना ट्रेड एग्जिट करें यहाँ पे। यहाँ पे नहीं तो थोड़ा नीचे आप एग्जिट कर जाते हैं, क्योंकि VOLATILE Market है, ठीक है, आपने थोड़ा डिस्काउंट दिया अपने ट्रेड को कि हो सकता है यहाँ से रिकवर कर जाए, बट वहां पे भी नहीं कर रहा तो आप यहाँ पे एग्जिट कर जाओ। आप वेट ना करो उसको ऐसे पॉइंट तक जाने के लिए जिसके नीचे आप लॉस देख ना पाओ और आपको मजबूरी में एग्जिट करना पड़े और उसके बाद स्टॉक शायद रिकवर कर जाए। थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही था। जितने भी मैंने टिप्स यहाँ पे दिए हैं आप इनको ध्यान रखें। अगर आप इनमें से किसी भी स्टॉक के अंदर जो मैंने डिस्कस किए हैं तीन चार स्टॉक्स, किसी में भी अगर आपसे गलती हुई है तो कोई दिक्कत नहीं है, हम सब यहाँ पे सीखने के लिए ही आए हैं। हम धीरे-धीरे सीखेंगे और धीरे-धीरे इंप्रूव करेंगे, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप इंप्रूव करें। बस यही है कि जो भी आपसे गलती हो आप उससे लेसन लें, ना कि आप उसको किसी और के ऊपर ब्लेम करें या फिर मार्केट के ऊपर तो कभी भी ब्लेम नहीं करना है, क्योंकि याद रखिए मार्केट तब तक इरेशनल हो सकता है जब तक आपका पैसा खत्म नहीं हो जाता। मार्केट तब तक आपके उल्टे डायरेक्शन में जा सकता है जब तक कि आपका पैसा जीरो ना हो जाए। तो मार्केट को कभी भी ब्लेम ना करें, गलती है तो वो आपकी गलती है।
और ये जितने भी मैंने टिप्स दिए हैं यहाँ पे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स हैं, इनको ध्यान रखें और सेफ रहें मार्केट में, क्योंकि अगर सेफ रहेंगे तो आप जिंदा रहेंगे मार्केट में, और जिंदा रहेंगे तो आज नहीं तो कल कमा ही लेंगे मार्केट में। थैंक यू फ्रेंड्स. आपका अगर कोई सजेशन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो या मेरी मेहनत पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और प्लीज़ यार कमेंट में हमें सजेशंस बताइए। और अगर आप चाहें तो हमारी Discord कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम इस तरह के प्रवचन डेली देते रहते हैं, हम लोगों की हेल्प करते रहते हैं। अगर आपको कोई भी पर्सनल क्वेरी हो अपने पोर्टफोलियो से रिलेटेड, आप बिल्कुल हमें Discord या Telegram या Twitter के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you friends, thanks for watching this video. मेरा नाम था अंकित और आज के लिए बाय बाय।